अब एक बार जरा स्निहा आरया जी मैं आपके पास आना चाहूंगी सांसद मौतर जो कह रहे हैं वो ये कह रहे हैं कि लिविन रिलेशन्शिप्स से हमारी संस्कृती नश्ट हो रही है इस पर एक कानून बनाने की जरूत है इस पर आपका विचार क्या है? जहां तक कानून बनाने का विर्शा है अभी तक ऐसा कोई कानून एक्जिस्स नहीं करता जो जो लिविन रिलेशन्शिप्स को रेगिलेट करता है अभी यूर्सी सी के अगर हम बात करे उनिफॉर्म सिवल कोर्ट समान नागरिक सहीता जो है उसमें ऐसी बात उठी है कि शायद लिविन रिलेशन्शिप्स की रिजिस्ट्रेशन हो सकता है अब लिविन रिलेशन्शिप्स जहां पर रेगिलेट करने की बात हो सकती है लिविन रिलेशन्शिप्स जो रहते है उसकी कुछ-कुछ problems यह होती है कि उनको कुछ चीजों में legal recognition नहीं मिल पाता जैसे अगर मैं अपनी life insurance policy हो गए लेकिन यह हो गए उसका positive points निहा जी यह उसका positive point हो गए लेकिन जो बात हम सांसद महदे की समझ रहे हैं वो यह कि इससे संस्कृती नष्ट होती है जो लोग marriage में विश्वास रखते हैं और long term साथ रहना चाहते उन्हें साथ रहना और वो marriage में आगे बढ़ दी सकते हैं और मैंने अपनी personal professional life में भी बहुत सारे ऐसे couples देखे हैं जो living में साथ में रहे हैं और in the end कुछ सालों के बाद या कुछ महीनों के बाद वो शादी के बंदन में बंद रहे हैं रही बाद जैसे कि पूनम जी कह रही थी कि यह कोई trial नहीं है कि रहो और पहले इस्तमाल करो विश्वास करो क्यों नहीं ऐसा हो सकता कि अगर एक इनसान के साथ आप जंदगी के अगले 20 या 30 साल गुजारना चाहते तो हम क्यों न उस इनसान के साथ छे महीने रहे के उस इनसान के रहन सहन खाने पीने हर चीज के तरीफों कर देए प्यार करना और उसके साथ रहना दो अलग अलग बाते ही और जब आप किसी के साथ रहते हैं सकते हैं और फिर हो सकता है कि आपकी शादी बहुत अच्छी निवेर राधर दैन शादी करने के बाद आपको यह पता चले कि आप दोनों की तो बनने रहे और फिर उसके बाद उसको छोड़डा बहुत मुश्किल होता है Sneya ji जी देखें भारत में जितने भी कानून बने हैं वो कानून बनते हैं कोस्टिशन से निकलके वहां जो फंडमेंटल राइस एक्जिस्ट करती है वहां जो वैल्यूस एक्जिस्ट करती हैं उनके बेसिस पे और यहां पर वो नैतिक्ता की बात करते हैं सामाज की बात करते हैं सामाज की निर्देश पे नैतिक्ता को देखें कोई कानून नहीं बन सकता अगर कोई भी कानून बैल ओरती उसने जी आपका फ्रेम फ्रीज हो गया पूनम जी इसी पर आपकी बात कहुंगी हाँ पूनम जी का को समझना चाहते हैं और फिर उसके बाद हो मैरेज करना चाहते हैं तो इसमें कोई को राज़ इसके फार प्रोश्प मैं चार साल किसी के साथ रही ठीक है चार साल कोई लड़का मेरे साथ रहा और चार साल बाद हम दो तो फिर मैं हम दोनों रजामंदी से अलग हो गए फिर हम किसी और को ट्राइ करेंगे भाई उसके साथ नहीं मेरा अदर्स्टेंडिंग नहीं बनी उसके साथ नहीं रही फिर दो साल ऐसे तो आप ट्राइ करते रहो गए लाइफ पुर आपकी लाइफ खतम हो जाएगी मैम जो लोगों को जो लोग आपने जो बात करी है कि दो लोगों की साथ में नहीं बन रही है आपको ये पता है कि आज अरेंज मैरेज के चक्र में भी जब लड़का लड़ती उस कोडशिप के पीरे में मिलते हैं और बहुत सारे ऐसे कुपल्स जिनमें फिजिकल करना चाहते हैं तो आप यह बद द्यस्य के नाम पर भी आज आज की डिए पर लव मैरेज करते यह हम टेंडर जेसे वेबस पर जाते हैं, हम मंबल जेसी वेबस पर जाते हैं जह हम सेक्स को लेकर एक उबजेक की तरह यूज करते हैं. तो हम इस इंवार्मेंट में यह चीज जीज क्यू नहीं समझ रहें? बच्छों की कुछ एक्सपेक्टेशन जैं, उनकी कुछ विशेज हैं, पेरेंट साथ में बैठ के उनसे चीज़ों की बात क्यूं नहीं करती हैं? क्योंकि या बात है बिलकुल जरूरी है यह बिलकुल जरूरी है कि पैरेंस बच्चों को सही गलत बताएं ना बैट के बात करें चर्चा करें बट यह किसी समझा का समधान नहीं कि आप साथ रहो फिर अंडर्स्टेंडिन नहीं बट अब अब बर्खा जी का भी अओपिनिर बच्चे बहुत समयदार है वो टाइम चला गया जब आप बच्चों को समझाते थे बच्चों को आज सेक्स एड्यूकेशन तक दी जाती है स्कूल कॉलेजिस में सब पता है उने लेकिन बड़ा सवाल यह है कि आप यह देखिए आप फ्रीडम ऑफ स्पीच दे रहे हैं आ अब हम 21st century में रह रहे हैं यहां पर सबके अपनी अपनी choices हो सकती है और उन choices का सम्मान करना चाहिए बड़ा सवाल यह है कि जो repercussions है मतलब अगर married life है आपकी और आपने माबाप की सहमती से शादी करिए उनकी मर्जी से शादी करिए तो आप 498 डाल करके और तमाम कानून ड अगर हम पूनम जी की बात के पक्ष में भी बात करते हैं तो देखे अगर क्या हमारी संस्कृति क्या हमारा समाज पहली बात है कि हम इसको accept नहीं करते हैं और इसलिए देखिए सदन के पतंता कि यह बात पहुँच चुकी है और कहा जा रहा है कि इस पर कानून बना जाए पूनब जी जिस बात को लेकर कह रही हैं कि अगर चार साल तक आप लिविन में रहते हैं और तब भी आपके कंपाड़िमिल्टी उतनी नहीं बनती है और वहां पर आपका ब्रेक अप हो जाता है तब क्या आप फिर से इंतजार करेंगे इस पर आप क्या कहेंगे और और एक तो और आप ये दो विवाहित लोग साथ रहें वो फिर भी जस्सिफाइड है लेकिन आज की डेट में विवाहित लोग लिवें रिलेशन्टीप पर रहरें वो गलत है उससे दो परिवार टूट रहें एक जो मेल उसका पार्टनर खराब हो रहा है और जो फीमेल हरह रही ह में जब रहे रहे हैं तो एक के साथ नहीं बात समझ आई अब सेपरेशन पर टाइम पर रेप मठ डाले जिसके साथ मर्जी रहें रहें और जो आप यह कह रहें कि विवाहित रहें ना मतलब उने पट्टी को भी लच्वाहित हो चुकी है हमारे इस में थोड़ा सा लौकी बडीचर वी जानकारी भी होने बहुत जरूरी है अगर कोई लड़की किसी हम विवाहित परुष ग niezसाथ रहे तो वह सकती है वाइस वर्सा भी हो सकता है वो उनकी रखेस्ट है तो जित तो गलत है उसके बच्चे सफर कर रहे हैं दोनों पर दोनों के अपने अपने तरंख है लेकिन फिर लेकिन दोनों के अपने अपने तर्क हैं